नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप कुमार आप सबका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं post office recurring deposit के बारे में और जानेंगे इस स्कीम के फीचर, बेनिफिट और एलिजिबिलिटी के बारे में। सो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक हम्बल रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी वीडियो को देखना शुरू कर दिया है और आप post office recurring deposit के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप वीडियो को पूरा देखें, कहीं भी स्किप ना करें, तभी आप पूरी जानकारी ले पाएंगे और कुछ सीख पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप भी अपनी थोड़ी बचत को कहीं निवेश करना चाहते हैं ताकि आप अपने आने वाले भविष्य के लिए एक बड़ा फंड तैयार कर पाएँ, तो recurring deposit आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। Post office RD की सबसे बड़ी खासियत यह है कि आप इस स्कीम में मात्र सौ रुपये से निवेश की शुरुआत कर सकते हैं और सौ रुपये से ऊपर आप जितना चाहे उतना पैसा इस स्कीम में निवेश किया जा सकता है। इस स्कीम में निवेश की कोई भी लिमिट नहीं रखी गई है, तो आप अपनी इनकम के हिसाब से जितना चाहे उतना पैसा इस स्कीम में निवेश कर सकते हैं। Post office recurring deposit में निवेश के बाद जमा की कुल अवधि के लिए ब्याज दरें फिक्स ही रहती हैं, ना ये कम होती हैं ना ये ज़्यादा होती हैं। तो ऐसे में इस स्कीम में निवेश करने के बाद अगर बाद में ब्याज दर घट भी जाती है तो इसमें आपको कोई भी नुकसान नहीं होता है। लेकिन अगर हम बात करें पब्लिक प्रोविडेंट फंड और सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में, तो इन योजनाओं की ब्याज दरों की समीक्षा हर तीन महीने में होती है और उसी हिसाब से ब्याज दरें लागू भी होती हैं। अगर हम recurring deposit की मैच्योरिटी की बात करें तो वैसे तो इस स्कीम की मैच्योरिटी पाँच साल की होती है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे पाँच पाँच साल के लिए आगे भी बढ़ाया जा सकता है। डाकघर की RD में आपको सिंगल अकाउंट और जॉइंट अकाउंट दोनों की सुविधा मिल जाती है। इस अकाउंट को दस साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों के नाम पर भी खुलवाया जा सकता है। इस अकाउंट को एक डाकघर से दूसरे डाकघर में ट्रांसफ़र भी किया जा सकता है। Post office recurring deposit खाते में आपको लोन की सुविधा भी मिल जाती है। आप अपने RD अकाउंट पर एक साल के बाद जमा रकम का पचास फीसदी तक लोन भी ले सकते हैं। Post office RD में आज की तारीख में पाँच पॉइंट आठ फीसदी के हिसाब से ब्याज दिया जा रहा है। दोस्तों, post office RD पर जहां आपकी जमा पर फिक्स ब्याज तो मिलेगा ही, साथ ही पैसा भी सेफ रहेगा, क्योंकि डाकघर की डिपॉजिट पर भारत सरकार की गारंटी होती है, जबकि बैंकों में जमा पर अधिकतम पाँच लाख तक ही रकम सुरक्षित रहती है। सो दोस्तों, आप इस स्कीम में हर महीने अपनी छोटी बचत को निवेश करके अपने लिए लाखों का फंड तैयार कर सकते हैं। अगर आपको RD के बारे में कोई और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और इस जानकारी को ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि ये जानकारी और लोगों तक भी पहुंच सके। अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आ रहे लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे सभी आने वाली वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप कोई भी जानकारी मिस ना करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।